Hello everyone, in this video we will discuss a poetry और जिस जिसको हम लाइन टू लाइन कवर करेंगे and the name of the poetry is the Sunshine Cat and this is written by Kamala Das. और ये जो पोइट्री है ये थोड़ी सी you can say that it's a kind of autobiography, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं उन्होंने जो उनकी सिचुएशन थी, जो मैरिज को लेके वो हैप्पी नहीं थी, उसको भी इन्होंने प्रेजेंट किया है। सो, ये जो पोइट्री है ये स्टार्ट होती है, ज़्यादा लेंथी नहीं है, छोटी सी पोइट्री है, लाइन टू लाइन कवर करेंगे इसको। They did this to her the man who knew her the man. ये बोलती हैं they did this to her, ये उसने किया। The man who knew her, वो आदमी जो उसे जानता था। The man she loved, वो आदमी जिससे वो प्यार करती थी। Who loved her not enough being selfish and a coward, the husband who neither loved nor used her. यहाँ पे वो बात कर रही हैं, हर का यूज़ कर रही हैं किसी लेडी का यूज के लिए, और जो उसका हस्बैंड है उसकी बात कर रही हैं कि वो उससे प्यार नहीं करता था जो उससे प्यार करती थी। और वो कैसा था? सेल्फिश था, कावर्ड था, डरपोक था, कायर था। The husband who neither loved nor used her, ना तो उसे प्यार करता था ना उसे कभी यूज़ करता था। यहाँ पे जो एक स्पिरिचुअल फिजिकल कनेक्शन होता है उसकी बात हो रही है। But was a ruthless watcher and the band of, लेकिन एक रूथलेस वॉचर था। रूथलेस वॉचर क्यों था? क्योंकि वो नज़र रखता था जब वो किसी और से मिलती थी। She turned to clinging to their chest where new hair sprouted like great winged moths burrowing her face into their smells and their young lust to forget. कि जब उसको उसके हस्बैंड से प्यार नहीं मिला तो उसने क्या किया? बाहर उसको ढूंढना शुरू किया और वो दूसरों के साथ इन्वॉल्व हुई। ये जो लाइंस हैं, new hair sprouted like great winged moths burrowing her face into their smells, इसका मतलब क्या है कि उसने बाहर दूसरे जो यंग बॉयज़ थे, जो उससे उम्र में कम थे, जो यंग थे, हेयर स्प्राउटेड मतलब जिनके अभी अभी बाल आए थे, you know you एक होता है कि जब आप यंग एज में होते हैं तो हेयर्स ग्रो करते हैं, तो उस कंसेप्ट को यहाँ पे दिया गया है। और इनके बीच में फिजिकल रिलेशन बने, किनके बीच में? जिस लेडी की बात हो रही है उसके बीच में, और जो उसने सोसाइटी में दूसरे यंग वंस के साथ रिलेशंस बनाए। फेस इनटू देयर स्मेल का मतलब है कि यहाँ पे फिजिकल रिलेशन और इंटीमेशन की बात हो रही है।
To forget, oh to forget, and they said each of them. वो उस चीज़ को भूलना चाहती थी जो उसके हस्बैंड के साथ बैड मेमोरीज थी, इसीलिए उसने नए लोगों के साथ अपने रिश्ते बनाए और you can say that extra marital affairs या बाहर की सोसाइटी में उसने अपने, अ, फिजिकल रिलेशंस बनाए। Them I do not love, I can not love, it is not in my nature to love, but I can be kind to you. लेकिन उन लोगों ने भी क्या किया, उन्होंने भी यही बोला कि I do not love, मैं प्यार नहीं कर सकता, मैं प्यार नहीं कर सकता, I can not love, it is not in my nature to love, मेरा नेचर ही नहीं है कि मैं प्यार करूँ, but I can be kind to you, लेकिन मैं तुम्हारे लिए काइंड रहूँगा, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा, मैं तुम्हारे लिए दयालु रहूँगा। तो यहाँ पे जो एक इग्नोरेंट होता है वो देख, दिखाया है पोइटिस ने, Kamala Das ने। जो मेल, जो एक कह सकते हैं जो मेल्स होते हैं वो किस तरह से एक वुमेन को क्या समझते हैं, एक लस्ट की तरह देखते हैं, वो प्यार नहीं करते। They want only physically blood और जो फ्लैश होता है वो उसी गेम में इन्वॉल्व होना या उसी में रहना चाहते हैं। यहाँ पे यही इसका मतलब समझ में आता है। They let her slide from pegs of sanity into a bed made soft with tears and she lay there weeping. इसके बाद क्या था, इन लाइंस में बताया गया है कि उसके बाद क्या उसका जो अकेलापन है वो बढ़ता जाता है, क्योंकि ना तो उसे अपने हस्बैंड से प्यार मिला और प्यार की तलाश में जो उसने अपने घर से बाहर रिलेशंस बनाए तो उनके साथ भी वो फिजिकली इंटीमेट हुई, उसका रिलेशन भी था, लेकिन उन्होंने भी क्या बोल दिया, I do not love, I can not love and in my nature it's not love. तो अब उसके पास क्या है, अब जो उनकी हालत है, जो सिचुएशन है उस लेडी की, वो इमोशनली ब्रेकअप हो चुकी है, टूट चुकी है, और वो जो उसका बेड है वो सॉफ्ट हो चुका है, किससे, उसके आंसुओं से। मतलब वो पूरे दिन रोती है, that's why जो उसका बेड है वो सॉफ्ट हो गया है उसके आंसुओं से। For sleep has lost its use, I shall build, I shall build wall with tears. वो बोलती है कि मैंने आंसुओं से दीवार बना ली है। She said, उसने कहा, walls to shut me in, her husband shuts her in. कि दीवार ने मुझे अपने अंदर कैद कर लिया है जो आँसू थे। वॉल टू शट मी, और मेरे हस्बैंड ने मुझे कैद कर लिया है। In every morning locked her in a room of books. वो डेली उसे एक रूम में लॉक कर देता था जहाँ पे क्या होती थी, बुक्स होती थी। With a streak of sunshine lying near the door like a yellow cat.
उस कमरे में जहाँ के दरवाजे से या खिड़की से एक थोड़ी सी रोशनी आती थी, वो जो रोशनी थी, सूरज की रोशनी, जो सनशाइन थी, वो येलो कलर की थी और ऐसे ही उसकी इमेज बनती थी जैसे कि येलो कैट हो। और ये जो येलो कैट यहाँ पे बोला गया है पोइट्री के अंदर, और इसका जो नाम है the sunshine cat, ये यहीं से उठाया गया है। To keep her company but soon, वो जो येलो लाइट आती थी सिर्फ वही उसको कंपनी देती थी उस लेडी को, क्योंकि उसका हस्बैंड उसे मॉर्निंग में बंद कर जाता था उस कमरे में जहाँ पे सिर्फ बुक्स थी। Winter came and one day while letting her in he noticed that that cat of shine was only a line. मतलब कि जब विंटर्स आई तो विंटर्स में धूप कम हो जाती है, जो सनशाइन है वो कम हो जाती है। कभी-कभी तो सनशाइन होती ही नहीं है, सूरज नहीं निकलता। तो जब विंटर्स आई तो वो जो कैट की एक फिगर बनती थी, जो बड़ी सी रोशनी से कैट बनती थी, वो एक लाइन में कन्वर्ट हो गई, अ हेयर थिन लाइन, जिसे बालों की तरह पतली एक लाइन होती है, वो रोशनी उसमें कन्वर्ट हो गई। And in the evening when he return, और जब शाम को वो आया, उसका हस्बैंड आया, टू टेक हर आउट, उसको कमरे से बाहर निकालने, she was a cold and half dead woman. वो कैसी थी? वो ठंडी थी और वो हाफ डेड वुमेन लग रही थी। मतलब उसके अंदर कोई हैप्पीनेस नहीं बची थी, कोई डिज़ायर्स नहीं बची थी, कोई इंजॉयमेंट नहीं था। उसकी लाइफ इस तरीके से थी, एमलेस लाइफ थी, ड्रीमलेस लाइफ थी। Now of no use at all to man, और ये एक मैन की पिक्चर को प्रेजेंट किया गया है इसके अंदर। अगर इन शॉर्ट में बात करें कि इस कंप्लीट पोइट्री में लाइन टू लाइन हम कवर कर चुके हैं, तो जो फर्स्ट इसका एक, इस पोएम को ही टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक पार्ट वो जब वो बोलती है कि उसके हस्बैंड से उसे प्यार नहीं मिला, वो बाकी बाहर, अ, रिलेशंस बनाती है, जैसे कि the personal failure to win the love of any of her sexual partner, कि एक तो उसका हस्बैंड और बाकी जो उसने बाकियों से भी लव अफेयर्स अपने बनाए उनसे भी उसको क्या नहीं मिला, वो फेल हो गई, उसको ट्रू लव नहीं मिला। और दूसरे पार्ट में हम इसको हर हस्बैंड्स क्रुएलिटी को अलग कर सकते हैं कि जब उसके हस्बैंड ने उसे रूम में बंद कर दिया, उसने रो रो कर जो उसका बेड था वो सॉफ्ट हो गया, तो इस पोएम को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। In short if I can say that in first part जब वो फेल हो जाती है, एनालाइज है ये, अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। It was her disgust with her husband which drove the poetess to have extra marital love affair.
But even these other man with whom she slept, जिनके साथ वो बाद में भी सोई, proved to be more disappointing. Disappointing क्यों हुई? क्योंकि वो भी बहुत सेल्फिश थे towards love making. She did not her almost to excite some genuine feeling in those other loves, lovers by clinging to their bosoms on the, their on a thick growth of hair. जो पोइटस यहाँ पे लेडी की बात करती हैं, उन्होंने उनके साथ रिलेशन तो बनाए, फिजिकल रिलेशंस भी बनाए, but they are not trustworthy. And she clung to their bosoms at if wanting to hide her face in their hair. वो चाहती थी कि जो उनके बाल हैं, उनके बालों से उसके जो बोसम्स हैं, जो उसके ब्रेस्ट हैं, वो ढक जाएँ। Those lover were younger than she herself, वो उससे छोटे थे, and she tries to make them forget everything except the love making. But each of them told her that he could not love her, though he could be kind towards her. वो काइंड रहेंगे लेकिन उसे प्यार नहीं कर पाएँगे। उसके बाद उसके टीयर्स की बात हो जाती है। She was not even able to enjoy any sound sleep because of her disappointment with those lovers. She wept so gradually, regularly that she could not have built walls with her tears and walls to hold her like a prisoner. और वो जो वॉल्स उसके आंसुओं से भरा था वो एक कैसा हो गया, जैसे कि उसे कैदी बना दिया। और जो नेक्स्ट इसको डिवाइड किया है हमने, her husband's cruelty to her, इसमें वही सारा आ जाएगा। The poetess husband was so cruel to her that he used to lock her in a room जहाँ पे सिर्फ बुक्स थी, every morning and used to unlock room only when he return home in the evening. जब शाम को आता तो वो उसे खोल देता। A ray of sunshine fell on the door of the room and this ray of sunshine was the only company she had. That rays of sunshine looked like a yellow colored cat, and that was the poetess only came the sun ray lots of bright because of cloudy skies. The sun rays was now the poetess herself. और सनरेज को ऐसा भी दिखाया गया है कि वो पोइटेस खुद थी, क्योंकि स्टार्टिंग में तो वो कैट की फिगर बन रही थी, लेकिन बाद में बोलते हैं कि वो थिन हेयर की तरह जो शाइन थी वो हो गई थी sunshine. Become so emaciated and thin because of her chronic depression and feelings, क्योंकि वो बिल्कुल क्या थी, उनके अंदर कोई डिज़ायर नहीं बची थी। She felt herself to be half dead and therefore no longer an object of sexual desire on the part of any man. So, इस तरीके से इस पोएम की हमने line to line summary cover की, हमने इसकी एनालिसिस को भी देख लिया। सो फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में with new content. Thank you.